यह पार्ट टू है उस वीडियो का जो मैंने आपको बताया था कि MBA और VBA या फिर कोई management courses के दोरान आपको कौन-कौन सी चीज़े सीखने की कोशिश करनी चाहिए तो यह उसका second part है और इसमें मैं आपको चार ऐसी चीज़े बताने जा रहा हूं कुछ ऐसी tips centrics देने जा रहा हूं जो आपको बहुती फाइदे देंगी मदब फाइदा आपको पहुंचाएंगी तो चलिए शुरू करते हैं तो पहला जो है mock interviews ठीक है आपको कोशिश करनी है कि अपनी job या फिर जो placement आपका होगा ठीक है जो भी management course आप कर रहे हैं अगर आप जॉब लेना चाहते हैं तो जो भी आप placement आपका होगा उसके लिए interview होते हैं आपको पता ही है तो आप क्या कीजिए कि interview की mock practice जरूर करें ठीक है अगर आप अपने जो भी professors की help लीजे और अगर आपको कही mock interviews देने का mock आ मिल रहा है तो वो भी आप कीजिए इससे होगा क्या यह आपकी personality को grow करेगा और आपको बहुत सारी knowledge भी देगा और यह आपके job interviews में select होने के chances को भी बढ़ा देगा ठीक है next पे बात करते हैं study यानि की case study तो यहाँ पे क्या ह आप ज्यादा से ज्यादा पढ़िए case studies से क्या होता है आप जो आगे job करेंगे या business करेंगे उसमें आपको फाइदा मिलता है और आपकी जो thinking ability है creative thinking है या आप जो भी administrative thinking है उसको आप बढ़ा सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से case studies हमें बहुत कुछ सिखाती है practical knowledge देती ह इसलिए आप जादा से जादा case studies भी पढ़िए और उनको देखिए उनका analyze कीजे analytical thinking आपकी अच्छी होगी analytical thinking बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप case studies पढ़िए और मतलब आप ऐसी चीज़े पढ़िए जिसको आप analyze कर सकने ठीके next आता है personalities ऐसी personalities ऐसे लोगों के बारे में पढ़िए जो आपके profession से आपके job career से या आपके business से related हूँ ठीक है जादा से जादा ऐसे लोगों के बारे में पढ़िए जिनको पढ़ने के बाद आपको कुछ ऐसा लगे कि हाँ आपने कुछ सीखा है उन लोगों से ठीक है बहुत सारे ऐसे personalities हुए हैं इतिहा और अभी भी हैं जो personalities अभी current में हमारे आसपास हैं ठीक है जो business career में है या job career में है जो बहुत ही high profile पे पहुचे हैं उनको भी पढ़ने की उनकी studies पढ़ने की कोशिश कीजिए उनकी जीवनी यानि कि उनकी autobiography जो भी है वो पढ़ने की कोशिश कीजिए ठीक है बहुत सारी books होती है उनके उपर तो वो आप उनको पढ़ने की कोशिच कीजिए नेक्स आजाता है seminars seminars attend किया करिए आप seminar attend करने से आपको बहुत सारी फाइदे होते हैं एक तो आपको confidence build up होता है personality grow होती है प्लस आपको बहुत सारी knowledge मिलती है तो students and friends इस वीडियो में इतना ही और जहां तक मैं समझता हूँ मैंने कई सारे points cover किये अगर आपको फिर भी लगता है कि आपको कुछ और चीजे भी मुझसे जाननी है इसी management जो भी courses है उनके दौरान को क्या करना चाहिए क्या नहीं तो आप मुझे please comment में बताए नहीं तो मेरा WhatsApp है उस पे आप WhatsApp कर सकते है 8868 00544 ठीक है 8 8868 00544 यह मेरा WhatsApp कर सकते हैं मुझे message कर सकते हैं मैं आपका reply करूँगा ठीक है thank you so much